नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है जोधपुर बीकानेर जिले की बड़ी खबरें। देश की सबसे सुरक्षित कही जाने वाली जोधपुर सेंट्रल जेल में बंदियों पर नकेल कसने के लिए पुलिस ने एक बार फिर सघन तलाशी लेकर आठ मोबाइल, छह सिम, नौ चार्जर, ग्यारह ईयरफोन के साथ एक चाकू भी जब्त किया। इनमें से एक मोबाइल एक कैदी के पास और शेष सामग्री लावारिस मिले। इसके साथ ही बीड़ी के नौ बंडल भी मिले हैं। निकाय चुनाव में बीकानेर जिले की देशनोक, नोखा और श्री डूंगरगढ़ नगर पालिकाओं के लिए कलेक्ट्रेट में लॉटरी निकाली गई। देशनोक के 25, नोखा के 45 और श्री डूंगरगढ़ के 40 वार्डों के लिए निकाली गई लॉटरी में महिलाओं के लिए 36 वार्ड आरक्षित किए गए हैं। इनमें 23 वार्ड सामान्य महिलाओं के लिए और अनुसूचित जाति की महिलाओं के लिए पाँच और अन्य पिछड़ा वर्ग की महिलाओं के लिए आठ वार्ड आरक्षित किए गए हैं। 110 वार्डों में पुरुषों के लिए आरक्षित चौहत्तर वार्डों में सामान्य पुरुषों के लिए 50 वार्ड, अनुसूचित जाति के लिए 10 और अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए 14 वार्ड आरक्षित किए गए हैं। जोधपुर के जिला निर्वाचन अधिकारी इंद्रजीत सिंह ने आगामी नगर निकाय चुनाव के लिए गठित निर्वाचन के लिए विभिन्न प्रभागों के प्रभारी अधिकारियों से तैयारियों और व्यवस्थाओं की समीक्षा की तथा आवश्यक निर्देश दिए। उन्होंने मतदान व मतगणना की तैयारियों की विस्तार से समीक्षा की। बीकानेर नगर निगम कर्मचारियों को सितंबर माह का वेतन अब तक नहीं मिला है। परेशान कर्मचारियों ने निगम पर प्रदर्शन कर बुधवार को आधे दिन कार्य का बहिष्कार किया। कर्मचारियों ने चेतावनी दी है, यदि वेतन नहीं मिला तो 16 अक्टूबर से अनिश्चितकालीन कार्य बहिष्कार करेंगे। कर्मचारियों ने महापौर को ज्ञापन देकर कहा है कि कोरोना संक्रमण के दौर में जहां सभी कर्मचारी अपने कर्तव्यों का निर्वहन कर रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ निगम के अफसर उनके वेतन को लेकर उदासीन बने हुए हैं। जोधपुर विकास प्राधिकरण ने विवेक विहार आवासीय योजना सेक्टर बी के तीन भूखंडों की ई नीलामी की। ई नीलामी में भूखंडों का ई ऑक्शन किया गया, जिससे प्राधिकरण को चौरानवे लाख से अधिक की आय प्राप्त हुई है। बीकानेर की शहरी डिस्पेंसरियों में कोविड जांच बंद होने के कारण शहर में बढ़ते आक्रोश के बाद राज्य और केंद्र के मंत्री भी हरकत में आए हैं। बीकानेर पश्चिम के विधायक एवं कैबिनेट मंत्री डॉक्टर बी डी कल्ला ने सीएमएचओ डॉक्टर बी एल मीना को फोन पर डिस्पेंसरियों में जांच शुरू करवाने और लोगों को अधिकाधिक चिकित्सा सुविधा दिलवाने को कहा है। कल्ला ने बताया कि समूचे शहर में जांच बंद होने की शिकायतें आई हैं। दूसरी ओर बीकानेर सांसद एवं केंद्रीय मंत्री अर्जुन राम मेघवाल ने हालात की जानकारी लेने के साथ ही प्रशासन के अधिकारियों, स्वास्थ्य अधिकारियों के साथ ही चिकित्सा मंत्री रघु शर्मा को भी इस मामले पर फोन पर जानकारी दी है। जोधपुर के संभागीय आयुक्त व जेडीए चेयरमैन डॉक्टर समित शर्मा ने जेडीए अधिकारियों के अपने कक्ष में बैठक ली। डॉक्टर शर्मा ने कहा कि जेडीए अतिक्रमण के लिए पुख्ता कार्यवाही करें। सभी उपायुक्त अपने अपने जोन में समय पर मौके पर कार्यवाही करें व उनका निस्तारण करें। डॉक्टर शर्मा ने जेडीए द्वारा कराए जा रहे विकास कार्यों को प्राथमिकता से समय पर चिन्हित करके उन्हें स्वीकृत कराने को कहा है।
बीकानेर राजकीय डूंगर महाविद्यालय की ओर से आयोजित चार वर्षीय integrated BA BEd BSc BEd पाठ्यक्रम में प्रवेश के लिए पात्रता रखने वाले अभ्यर्थियों के लिए ऑनलाइन काउंसलिंग का संशोधित कार्यक्रम जारी किया गया है। समन्वयक डॉक्टर जीपी सिंह ने बताया कि 4 अक्टूबर को घोषित परिणाम के उपरांत अब काउंसलिंग का कार्य शुरू कर दिया गया है। अभ्यर्थी ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए 15 अक्टूबर तक पाँच हजार रुपये ऑनलाइन व बैंक में जमा करवाकर पंजीयन करवा सकते हैं। इसके बाद 9 से 16 अक्टूबर तक महाविद्यालय चयन के लिए ऑनलाइन विकल्प भरना होगा। जोधपुर जिला प्रशासन, नगर निगम एवं पुलिस प्रशासन की ओर से चलाए जा रहे कोरोना जागरूकता अभियान के तहत लॉयंस क्लब के सहयोग से जन जागरूकता रैली निकाली गई। जालोरी गेट पर निगम आयुक्त रोहिताश तोमर ने हरी झंडी दिखाकर इस जागरूकता रैली को रवाना किया। यह रैली शहर के मुख्य मार्गों से होती हुई घंटाघर जाकर संपन्न हुई। घंटाघर में लोक कलाकारों ने नुक्कड़ नाटक से आमजन को जागरूक किया। जोधपुर शहर की मानव तस्करी विरोधी यूनिट पश्चिम ने एक हैण्डीक्राफ्ट फैक्ट्री में दबिश देकर चार बच्चों को बाल श्रम से मुक्त करवाया है। मानव तस्करी विरोधी यूनिट ने फैक्ट्री मालिक उत्तर प्रदेश के सहारनपुर निवासी आलिमगीर के खिलाफ बासनी पुलिस थाना में केस दर्ज करवाया है। जोधपुर शहर की खांडा फलसा पुलिस ने एक्टिवा गाड़ी चुराने वाले एक वाहन चोर को गिरफ्तार किया तथा गाड़ी बरामद कर ली है। थाना अधिकारी दिनेश लखावत ने बताया कि समदड़ी पोल खांडा फलसा निवासी राजेश मूथा की एक्टिवा मोपेड चोरी हो गई थी। इस पर पुलिस ने आसपास लगे सीसीटीवी फुटेज से पता कर जोगियों का बास निवासी रमेश उर्फ पिंटू बोराना को गिरफ्तार किया। प्रसिद्ध इतिहासकार, साहित्यकार एवं कला मर्मज्ञ स्वर्गीय डॉक्टर महावीर सिंह गहलोत के निजी पुस्तकालय की दुर्लभ पुस्तकें व पांडुलिपियों को आम जन व शोधार्थियों के अध्ययन अवलोकन हेतु महाराजा मान सिंह पुस्तक प्रकाश मेहरानगढ़ दुर्ग को भेंट स्वरूप प्रदान की गई। लक्की बाल निकेतन में प्रेरक वक्ता गौरव व्यास ने आर्ट ऑफ लिविंग द्वारा कोरोना काल के इस विकट समय में शिक्षकों को तनाव मुक्त शिक्षा के गुर सिखाए, उन्हें विभिन्न प्रकार के मेडिटेशन, प्राणायाम आदि सिखाए। उन्होंने बताया कि योग व सकारात्मक सोच मनुष्य की मानसिक व शारीरिक दोनों ऊर्जा को बढ़ाता है। जोधपुर के संभागीय आयुक्त डॉक्टर समित शर्मा ने मिल्कमैन कॉलोनी में संचालित प्रथम श्रेणी चिकित्सालय में राष्ट्रीय पशु रोग नियंत्रण कार्यक्रम के तहत खुरपका मुंहपका रोग टीकाकरण कार्यक्रम का शुभारंभ किया। यह कार्यक्रम 25 नवंबर तक चलेगा। अतिरिक्त निदेशक डॉक्टर चक्रधारी गौतम ने पशुपालन विभाग के पशुओं व पशुपालकों के लिए चलाई जा रही योजनाओं व कार्यक्रमों की जानकारी दी। देश सेवा का जज्बा लेकर सेना में शामिल होने वाले इच्छुक युवाओं के लिए खुशखबरी है। कोरोना के कारण सेना भर्ती रैली को टाल रही थी, लेकिन अब इसके आयोजन की तैयारी कर ली है। इस बार की सेना भर्ती रैली 22 नवंबर से 31 मार्च के बीच में उदयपुर में आयोजित की जा सकती है। इच्छुक युवा 24 अक्टूबर तक अपना ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। इस रैली में जोधपुर, पाली, जालोर, सिरोही, बाड़मेर, जैसलमेर, नागौर, प्रतापगढ़, उदयपुर, बांसवाड़ा व डूंगरपुर के युवा शामिल होंगे। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।